भारतीय सरकार देश में खेल को बढ़ावा देने के लिए चाहे लाख कोशिशें करें, लेकिन ये सारी योजनाएं उस वक्त फीकी पड़ जाती हैं जब पूर्व खिलाड़ियों की माली हालत सबके सामने आ जाती है। अभी कुछ ही दिन पहले साउथ एशियाई खेलों में भारत को गोल्ड मेडल दिलवाने वाले Boxer कौर सिंह की खबर आई थी कि वे जिंदगी मौत से जूझ रहे हैं और उन्हें मदद के लिए लोन से लेकर कई मिन्नतें करनी पड़ी थी। हालांकि बाद में खेल मंत्रालय ने इस पर संज्ञान लिया और इलाज की व्यवस्था हुई। लेकिन कौर सिंह इकलौते नहीं हैं जिन्हें सरकारों ने बेगाना कर दिया, बल्कि कई ऐसे पूर्व खिलाड़ी हैं जो आज भी रोजमर्रा की जिंदगी जीने के लिए हर रोज कड़ी मेहनत कर रहे हैं। भारत के लिए कई पदक जीतने वाले Boxer Lakkha Singh भी एक ऐसा नाम है जो पेट भरने के लिए किराए की टैक्सी चला रहे हैं। Lakkha Singh की माली हालत इतनी खराब है कि वो दो वक्त की रोटी जुटाने के लिए किराए की टैक्सी चलाकर हर महीने 18,000 रुपए भी बड़ी मुश्किल से कमा पाते हैं। 1990 के दौर में Lakkha Singh अपनी बॉक्सिंग की वजह से जाने जाते थे। साल 1994 Lakkha Singh के लिए बेहद खास था। इसी साल उन्होंने एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल हासिल किया था। लेकिन अब साथी खिलाड़ी से मिले धोखे और खेल संघों सरकारों द्वारा नजरअंदाज किए जाने की वजह से उनकी जिंदगी बेहद खराब दौर से गुजर रही है। 2 साल में 3 अंतर्राष्ट्रीय पदक जीतने वाले Lakkha Singh 1996 के अटलांटा ओलंपिक में भारत के सबसे चमकदार सितारे थे। हालांकि वे यहां कोई मेडल नहीं जीत सके और 17वें नंबर पर रहे। टाइम्स ऑफ India के मुताबिक 52 साल के पूर्व Boxer ने बताया, मैंने अपनी स्थिति को लेकर भारतीय अमेचर बॉक्सिंग फेडरेशन के साथ पंजाब सरकार को कई बार खत लिखे, लेकिन किसी ने कभी कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। मैं जो टैक्सी चला रहा हूं वो भी मेरी नहीं है। कोई मेरी बात सुनने को तैयार नहीं है। आपको बता दें कि Lakkha Singh 1984 में भारतीय सेना में शामिल हुए थे, लेकिन एक साथी Boxer दीपेंद्र थापा की दगाबाजी के कारण भारतीय सेना ने उन्हें भगोड़ा घोषित कर दिया, जबकि सच्चाई कुछ और ही थी। अब Lakkha Singh की असली कहानी सुनने वाला कोई नहीं है और वो अब गरीबी की हालत में जी रहे हैं। टीम इंडिलिंक्स।